नमस्कार मेरे प्यारे किसान साथियों, स्वागत है आपका आपके ही अपने YouTube channel Sadabad kesari पर। मैं हूं सोनू चौधरी। किसान साथियों, इन दिनों देश के प्रमुख अग्रणी आलू उत्पादक राज्य उत्तर प्रदेश में ब्लाइट का भयंकर प्रकोप देखा जा रहा है। ब्लाइट से कोई भी आलू उत्पादक जिला अछूता नहीं है। किसानों की पूरी जमा पूंजी, साल भर की मेहनत इस ब्लाइट की चपेट में आ चुकी है। ऐसे में किसान चाह कर भी कुछ नहीं कर पा रहे हैं। सबसे ज़्यादा विभीषिका इन दिनों आलू की पश्चिमी उत्तर प्रदेश के साथ साथ पूर्वी उत्तर प्रदेश में भी देखने को मिल रही है, जहां पर सबसे पहले देश भर में ब्लाइट की जो शुरुआत हुई थी वो पंजाब से हुई थी और पंजाब में एक बड़ा क्षेत्रफल ब्लाइट की चपेट में आने से पूरी तरीके से बर्बाद हो गया। उसके जद में उसके बाद में हरियाणा आया, लेकिन अब ब्लाइट जो है धीरे धीरे काफ़ी उत्तर प्रदेश में आ गई और उत्तर प्रदेश में तो खेत के खेत मैदान की तरह चट कर दिए। तमाम दवाइयाँ किसानों ने लगाई, वो बेअसर साबित हुई। लाखों की कीमत किसानों ने दवाइयों में खर्च कर दी, लेकिन नतीजा शून्य निकला। हर वो टॉनिक, हर वो दवा जो केमिस्टों ने दी वो सब झोंकी, लेकिन कोई फ़ायदा नहीं हुआ। दम भरने वाले तो दम भरेंगे क्योंकि उन्हें अपनी दवाइयाँ बेचनी हैं। और एक वर्ग ऐसा भी है जो कि इन सबसे बेखबर है और वो है किसान। और किसानों की बेखबरी का आलम इतना है कि आप उसे भलमनसाहित मानिए चाहे आप लोगों को भ्रमित करने का। और जब झुलसा फैला है, ब्लाइट फैली है, तो उनके किए कराई मेहनत पर पानी फिर गया है। सबसे ज़्यादा हालत इस समय पर हाथरस जनपद, आगरा जनपद, फर्रुखाबाद, कन्नौज, इटावा, गाजीपुर, बाराबंकी, हमीरपुर, बात करें बुलंदशहर, हापुड़, मेरठ, संभल, कासगंज, मैनपुरी, फिरोजाबाद, ये आलू के गढ़ हैं और यहाँ पर बहुतायत क्षेत्रफल पर आलू की खेती किसानों द्वारा की जाती है। और एक हिस्सा मथुरा जनपद का भी है जो कि माट विधानसभा और बलदेव विधानसभा, ये दोनों क्षेत्र मथुरा के आलू उत्पादक में भी मशहूर हैं। इस समय पर ब्लाइट ने उत्तर प्रदेश में हाहाकार मचाकर रख दिया है। किसानों को समझ में नहीं आ रहे आखिर करें तो करें क्या।
और यहाँ पर आप लोगों को पहले ही मैं बता दूँ, पहले भी मैं कई बार बता चुका हूँ, ब्लाइट किसी भी दवा दवा से नहीं रुकती है। चाहे आप रेडोमिल डाल लो, चाहे किनारी डाल दो, चाहे उसमें कोई सी भी दवा आप जो है झोंक दो, कोई काम नहीं करती है। क्योंकि ब्लाइट का सबसे बड़ा हथियार जो है प्री प्रोटेक्शन डोज होती है, जो दूसरे पानी पर के बाद में या दूसरे पानी से पहले ही आप लोगों को डाल देनी चाहिए, स्प्रे कर देनी चाहिए, जिससे फसल जो है बची रहती है। लेकिन अक्सर आप जो हैं अपने गुमराह अंधकार पर बातों से कि वहाँ फैल रही है तो वहाँ से हमें क्या मतलब है, हमारे यहाँ फैलेगी जब जानेंगे, तो यही कमियाँ आपको ले डूबती हैं। और इस समय पर उत्तर प्रदेश में ब्लाइट से हाहाकार मचा हुआ है। कोई भी गांव, कोई भी क्षेत्र, कोई भी जिला ब्लाइट से अछूता नहीं है जहां पर ब्लाइट न फैली हो। और किसानों की साल भर की मेहनत पर पानी फिर गया है। बिना देरी किए आपको मथुरा जनपद से लेकर हाथरस की तो आप देख ही रहे हैं, जिसे मैं दिखा रहा हूं, अलीगढ़ के भी आप देख रहे हैं। आपको एक बड़ा एरिया इस समय पर मैं इस वीडियो के माध्यम से दिखाऊंगा कि उत्तर प्रदेश में भयंकर ब्लाइट फैली हुई है और निश्चित तौर पर इस ब्लाइट का प्रकोप, इस ब्लाइट का प्रभाव आलू के उत्पादन पर भी पड़ेगा, क्योंकि ब्लाइट है, पत्ते गिर रहे हैं, फसलें बर्बाद हो रही हैं, तो निश्चित तौर पर उत्तर प्रदेश में भी आलू के उत्पादन में इस बार भयंकर गिरावट भी दर्ज की जाएगी। तो चलिए बिना देरी किए वीडियो देख लेते हैं उत्तर प्रदेश के विभिन्न जिलों से जहां पर आलू सर्वाधिक उत्पादन होता है और वहां की वेदना आप किसानों से ज़्यादा कोई नहीं समझ पाता है। और इस वीडियो से तमाम वो पिछलग्गू दूर रहें जो कि ज्ञान बांटते फिरते हैं। ज्ञान अपनी जेब में रखो और कोई भी दवा का प्रचार कमेंट बॉक्स में ना करे, अन्यथा मुझे मजबूरी में उन्हें हटाना पड़ेगा, क्योंकि दवा ब्लाइट पर कोई काम नहीं करती है। सिर्फ आप अपना धंधा चमकाना चाहते हो, आप अपनी दवाएं बेचना चाहते हो, चेपना चाहते हो किसानों पर। किसान पहले से बर्बाद है, आप उसे दवाइयों के रूप में और ज़्यादा आर्थिक चोट पहुंचाना चाहते हो। तो किसान साथियों चलिए वीडियो देख लेते हैं।
आज मैं आपको एक प्लॉट दिखाता हूँ। ये हमारा क्षेत्र पड़ता है जसवंत नगर इटावा में, और आज दिनांक है 25 दिसंबर 2023। और हमारे इधर झुलसे का बहुत भयंकर प्रकोप, ये आप देख सकते हैं। ये 20 बीघा का ये वहाँ से वहाँ तक जो दिख रहा है ये प्लॉट है, और इसमें बहुत ही भयंकर तरीके से झुलसा आ चुका है। और, और करीब 300 बीघा ज़मीन में इधर जो आप उधर देख रहे हैं उसमें किसी में 10 परसेंट, किसी में 5 परसेंट, ऐसी ये शुरुआत देखने को मिल रही है। किसान बहुत ही परेशान है, दवाई पे दवाई लगा रहा है। और देखो आप, देखो देखो ये बिल्कुल ख़त्म हो गया प्लाट।
ये चार दिन पहले इस खेत में बिल्कुल कुछ भी नहीं था। इधर इधर देख लो, इधर। अब इसमें क्या बचेगा किसान को, आप बताओ। सात सौ, आठ सौ रुपए का बीज लेके देखो पूरा प्लाट ही अब ये दो चार दिन में तो खत्म हो जाएगा।
सर देखिए, हमारे यहाँ पे झुलसे का ये है दूसरा खेत, जिनमें लगभग लगभग नुकसान तो पूरी तरह से हो ही चुका है। खेतों डंठल भी ढंग से नहीं बची हुई है, डंठल ही गलने को रह गई है। पत्तियाँ तो पूरी तरीके से सूख के ख़त्म हो गया। पूरा खेत आप देख लीजिए, पूरा खेत पूरी तरह से ख़त्म हो गया ये। और ये छे ये जो क्षेत्र है जहाँ पे ये खेत हैं, ये गंज मुरादाबाद का क्षेत्र है और ये ब्लॉक पड़ता है गंज मुरादाबाद, तहसील बांगरमऊ, ज़िला उन्नाव। और इन खेतों में प्रोडक्शन की बात करें तो कुछ है नहीं, पूरी तरह से ये ख़त्म हो गया खेत। और ये नहीं है कि एक खेत की कंडीशन हो ये, ये लगभग लगभग पूरे अड़ोस पड़ोस के तो सभी खेतों में बहुत ही ज़्यादा स्थिति ख़राब है, मगर दो चार पाँच किलोमीटर के एरिया में भी कोई ऐसा खेत नहीं होगा जिसमें थोड़ा बहुत दौड़ान ना हुआ हो, कुछ ना कुछ असर दिख रहा है। आप देख लीजिए ये बगल का दूसरा खेत है, लेकिन ये सभी खेतों की ऐसी ही स्थिति हो गई है जहाँ पे <clears throat> पूरी तरह से झुलसे के प्रकोप से फ़सलें ख़त्म हैं। और ये नहीं है कि कोई एक खेत की बात करें हम कि एक खेत में असर है। <coughs> और दवाइयाँ तो बहुत तेज़ी से पड़ रही हैं, उसके बावजूद भी झुलसे का जो है प्रकोप बहुत ही ज़्यादा तेज़ है। और देखिए ये इसके पड़ोस का एक और एक खेत है, ये देख लीजिए सर, ये है दूसरा खेत। पूरे के पूरे खेत ख़त्म है सर, ऐसा नहीं है कि कहीं पर कोई एक खेत की बात हो। देख लीजिए सर, ये गंज मुरादाबाद स्टेशन के पास के ही एरिए का खेत है।
ठीक सर, अगले वीडियो में आपको हम और भी दिखाएँगे दूसरे खेत। देख लीजिए सर, ये हमारे यहाँ फ़सलों का इस प्रकार से स्थित है। ये हमारा क्षेत्र पड़ता है बांगर मऊ तहसील है और बांगर मऊ का एरिया, ये गाँव हम लोगों का पड़ता है कपूरपुर, टड़वा, ताजपुर, मुरादाबाद, हसनापुर, ये इलाका है हमारा। और यहाँ पे कुछ खेतों में तो बहुत ज़्यादा ही नुकसान हो गया है, जिनमें हमको लग रहा लगभग लगभग नब्बे परसेंट कह लें या नाइन्टी नाइन परसेंट कह लें, क्योंकि उन खेतों को तो पूरी तरीके से ख़त्म कर दिया झुलसे ने। और अब आप खुद सर देख सकते हैं, ये अभी फ़सल लगभग हुई होगी पैंसठ से सत्तर दिन की फ़सल है। और अभी इसमें फल मतलब कोई ऐसा बहुत अच्छा प्रोडक्शन नहीं है, लेकिन पूरी तरह से आलू का खेत आप देख लीजिए सर कि पूरी तरह से ख़त्म है ये। और ये एक खेत का स्थिति नहीं है, ये लगभग लगभग यहाँ के अगल बगल के सभी खेतों का स्थिति है। और आप देख लीजिए सर, और इसमें आलू अगर दिखाना चाहें आपको हम खोद के तो इसमें ये इन पौधों में कुछ अभी है भी नहीं। देख लीजिए सर, ये आलू निकल रहा है, ऐसा, ऐसे गुल्ली टाइप का आलू निकल रहा है ये। ये ऐसा आलू है, इस टाइप का आलू है अभी। और नुकसान तो पूरी तरह से जल चुके हैं खेत। और एक खेत का नहीं, अभी हम दूसरे खेत का भी डाल रहे हैं सर।
नमस्कार प्यारे किसान साथियों, आज तारीख है 24 दिसंबर, दिन है रविवार, और मैं खेत से लाइव वीडियो दिखा रहा हूँ। ये आलू था और ये लगाया था 20 अक्टूबर को, और ये मथुरा से वीडियो बना के मैं डाल रहा हूँ। हालाँकि सारे खेतों की स्थिति तो ऐसी नहीं है, पर किसी किसी खेत में ये शिकायत है, पता नहीं एकदम आलू का जो पेड़ है एकदम जल सा गया है, जैसे किसी ने खेत में आग लगा दी हो, ये स्थिति हो गई है। और ये करीब बासठ तिरसठ दिन का आलू है, आप देख रहे हैं एकदम स्थिति बिल्कुल ख़राब है। अभी इसमें गुल्ला साइज का आलू बना है और इसमें ये पेड़ बिल्कुल बेकार हो गए हैं, कहीं कहीं तो पूरी तरह हालत ख़राब है।
जी, आप लोगों को कल मैंने कुछ वीडियो, दो वीडियो मैंने डाले हुए थे, जिनको लोगों ने देखा और कमेंट किया कि ये रोग नहीं है। तो उन्हें मैं दिखाना चाहता हूँ। पहले तो मैं आज का तारीख़ और और समय बता देता हूँ, आठ बजकर पंद्रह मिनट हुआ है अभी मॉर्निंग का, और डेट है आज चौबीस दिसंबर 2023। और कल पथरिया जी ने वो वीडियो मेरा उठा के उन्होंने अपलोड कर दिया, तो उस वीडियो को देखकर कुछ लोग विश्वास नहीं कर रहे थे कि इतना भयानक तौर पे ब्लाइट का असर है। कल तो मैं दूसरे खेत पे, शाम का समय था, कल दूसरे खेतों पे गया था, और आज मैं ये दूसरे खेतों पे हूँ जो मेरे गांव के पास ही हैं। उन खेतों में ये आप देख लीजिए, ये आप समझ लीजिए क्या ब्लाइड है और लेट ब्लाइड है, और इतना इसका इफ़ेक्ट है कि जहाँ पे लग जा रहा है वो उतना पेड़ ख़त्म ही कर दे रहा है। बाकी नुकसान कितना हुआ है, कितना उसमें क्या है, आप अपने हिसाब से अपना कैलकुलेशन करिए कि आपको क्या करना है। हम ये नहीं कह रहे कि आप मेरी बात का भरोसा करिए। आपको मैं, मेरे पास जानकारी थी, मुझे लग रहा था कि ऐसी चीज़ है जो सबको हेल्प करेगी, सभी लोग अपने खेतों को पहले से दवाई डाल लेंगे, बचा लेंगे खेतों को। तो मैंने उस चीज़ को पथरिया जी को दिया। मैंने ये सोच के नहीं दिया कि लोग उस पर कमेंट पास करेंगे कि पुराना वीडियो डाल रहे हो या गलत वीडियो है। ये आप देख लीजिए ये क्या है, ये आप खुद ही हिसाब लगा लीजिए। इसमें तो अभी महज दस परसेंट ही दिख रहा है, ये देख लीजिए आप लोग, क्योंकि ये पूरी तरह से अभी ख़त्म नहीं है, लेकिन इसमें फैल पूरी तरह से चुका है। आप जब गौर से देखेंगे तो आपको मोबाइल में भले ही, मतलब इसमें वीडियो में भले ही कम समझ में आ रहा हो, मगर इसका इफ़ेक्ट इतना है कि अब हम आपको ऐसे खेत पे देख के बताएं तो ये पुष्कर आलू है, जिसका वीडियो अभी हम बना रहे हैं, ये पुष्कर आलू है। और इस पुष्कर आलू में अभी इसके हालात ये हैं कि आप ये देख लीजिए, इसमें ये देख लीजिए, ये पुष्कर का खेत है और ये अभी लगभग पैंसठ दिन के आसपास से सत्तर दिन की फसल है। सत्तर दिन की फसल का ये हाल है कि इसमें ये डुंठली बची हुई है। बाकी कितना नुकसान हुआ है, क्या है क्या नहीं है, आप अपने हिसाब से कैलकुलेशन कर सकते हैं, क्योंकि किसी को कह के समझाया नहीं जा सकता, किसी को बताया नहीं जा सकता। बता सकते हैं हम, किसी को बता सकते हैं, मगर उसको समझा नहीं सकते भाई, और समझाने की हमारी ज़िम्मेदारी भी नहीं है। ये तो अभी देखिए ये दूसरा खेत है, ये कंचन आलू है और आप इसका देख लीजिए क्या स्थिति है इस खेत की, ये आप देख लीजिए। ये आज तेईस दिसंबर, वो सॉरी कल तेईस दिसंबर का वीडियो कल डाला था, आज चौबीस दिसंबर 2023, समय सुबह का अभी आठ बजकर पंद्रह मिनट के आसपास हो रहा होगा। और आप ये देख लीजिए इसमें किस तरह से इसका आलू पे ब्लाइट दिख रही है और ऐसी वैसी नहीं दिख रही है, पौधों को बिल्कुल ख़त्म कर दिया। आप इस खेत को पूरा देख सकते हैं, आप इस खेत को पूरा देख सकते हैं कि कहाँ पे कितना ज़्यादा नुकसान है, कितना नहीं है। और कुछ जगहों पे तो ये नहीं कहते कि जिन्होंने दवाइयाँ डाल रखी हैं उनके में इफ़ेक्ट कम दिख रहा है, उनको तो आ, मतलब काफ़ी हद तक अभी राहत है जिन खेतों में दवाइयाँ पड़ी हुई हैं। मगर जिन खेतों में दवाइयाँ अभी नहीं पड़ी हुई थी या जिन लोगों ने वेट किया कि अभी दिखेगा तो डालेंगे, उनका तो काम हो गया, उनके में तो नुकसान हो चुके हैं। और ये है कि बहुत अच्छी किस्मत हो जिसका नहीं लगा हो। लेकिन यहाँ पे पाँच से सात किलोमीटर के एरिया में मैं कल से घूम चुका हूँ, तो यहाँ से पाँच से सात किलोमीटर दस किलोमीटर के एरिया में किसी के में ज़्यादा हुआ है तो किसी के में एक आध पत्ती ही दिख रही है, लेकिन दिख ज़रूर रही है। कोई कहे कि नहीं है नहीं, तो ऐसा नहीं है कि है नहीं। आप देख सकते हैं पथरिया जी ने मेरे मेरे भेजने पर उन्होंने लोड कर दिया उसको, लोग लेकिन विश्वास नहीं कर रहे थे, इसलिए मैंने लगा कि आज मैं मॉर्निंग में ही एक वीडियो डाल देता हूँ, दे दे देता हूँ पथरिया जी को, कम से कम उनकी बात को लोगों को ये ना लगे कि झूठ फैला रहे क्या।
वीडियो देखने के बाद में आप लोग भली भांति संपूर्ण भारतवर्ष के किसान समझ गए होंगे कि उत्तर प्रदेश में इस समय पर ब्लाइट फैली हुई है और निश्चित तौर पर इसका असर जो है आलू के प्रोडक्शन पर भी वर्ष 2024 में आप लोगों को देखने को मिलेगा। किसानों को हुए नुकसान के प्रति हमारी गहरी संवेदना है, लेकिन किसान किसान ना होकर खुद ही अपने आप में एक साइंटिस्ट बन जाते हैं, एक कृषि विशेषज्ञ बन जाते हैं। फलाने ने ये डाल दिया तो ढिकाने ने ये डाल दिया, वो सारी चीज़ें डाल रहे हैं। पहले से ही हमारे उत्तर प्रदेश के किसान जो हैं, अधिकांशतः किसान जो है गरीब वर्ग से आते हैं। अन्ना मवेशियों की वजह से गेहूँ से दूरी बनाकर किसानों ने आलू की तरफ मुख रुख मोड़ की दिया और जब आलू में कुछ नहीं मिला तो रोग ने घेर लिया। कमोबेश पश्चिम बंगाल जैसी हालत उत्तर प्रदेश की हो चुकी है। बंगाल में तो बारिश ने किसानों को मारा था, लेकिन उत्तर प्रदेश में ब्लाइट ने मार दिया। ब्लाइट काफ़ी तेज़ी से फैल रहा है और अब कोहरा भी शुरू हो गया है। जब कोहरा शुरू हो गया है तो ब्लाइट इससे थोड़ी राहत ज़रूर मिलेगी, लेकिन अधिकांशतः हिस्सा इससे और ज़्यादा प्रभावित होगा।
किसानों को समय रहते इसकी देख रेख करनी चाहिए, हम तो यही गाइड करते हैं। और ऐसे में कुछ लोग जिनकी ज़िंदगी इसी आलू में गुजर गई, वो तो अब कहीं के नहीं रहे। उन्हें तो अब जो है पीपल की मंडी करा देनी चाहिए, क्योंकि वो धरती पर बोझ बने हुए हैं। किसानों को जब हम 10-20 दिन पहले बता रहे थे कि ये कंडीशन बन रही है, आप सचेत हो जाइए, तब इनमें से एक यही वर्ग ये कहता था कि तुम जैसे लोग जो हैं किसानों को ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा कराने के लिए घूम रहे हो, ताकि किसानों की फसल बच जाए तो जो है उन्हें दो पैसे मिल जाएं। और ये वो लोग थे जो कि किसानों की फसल सस्ती दरों पर ख़रीदने के लिए तमाम प्रयास किए। इन्होंने हम जैसे यूट्यूबर जैसे लोगों को तमाम उल्टी सीधी बकवास की, लेकिन हम भी पत्थर की मूरत हैं, तुम कितना भी डंडे मार लेना, हम पर कोई फ़र्क पड़ने वाला नहीं है, क्योंकि हम जो हैं किसानों के हित में काम करते हैं। और निश्चित तौर पर किसान साथियों, जिस तरीके से पंजाब में बेलाइट फैला हुआ था, पंजाब तो कुछ भी नहीं है, पंजाब में तो बीज का ही काम होता है, लेकिन उत्तर प्रदेश में तो पूरे देश की अर्थव्यवस्था आलू से चलती है और इस समय पर आलू राजा जो है रंक बना हुआ है। अगर प्रोडक्शन की बात करें तो प्रोडक्शन का अगर आप रेशियो देखें तो आज 60 से 70 दिन की फसल हो चुकी है उत्तर प्रदेश में, ब्लाइट की चपेट में है। और जो सुरक्षित है उसका भी आप पेड़ उखाड़ के देख लेना, ट्यूब अच्छे बने हैं लेकिन विकास नहीं हुआ। और जब विकास नहीं हुआ तो निश्चित तौर पर इसका एक बड़ा प्रभाव जो है देश भर में आलू के उत्पादन पर भी पड़ेगा, जिसका सीधा-सीधा सरोकार जो है आलू के उत्पादन में गिरावट से है। हमारे यहाँ पर कच्चे आलू की खोद का एक खेत खोदा गया था, जिसमें जो है अधिकतम जो है 22 कट्टे का बीघा निकला। अधिकतम एक ऐसी प्रजाति जो कि अपने उसमें दान जानी जाती है कि 110 कट्टे का 120 कट्टे का बीघा निकलता है पक्के में। तो निश्चित तौर पर किसान उम्मीद लगाए बैठे थे 40 का तो निकल ही आएगा, लेकिन निकला कितने का, 20 से 22 कट्टे का। अगर किर्री गुल्ले को छोड़ दें तो मात्र 18 कट्टे का। ये उत्तर प्रदेश की स्थिति है कि उत्तर प्रदेश में इस समय पर आलू का जो रेशियो निकल रहा है वो 18 से 22 कट्टे का बीघा निकल रहा है, कहीं भी कोई भी ज़्यादा नहीं है। अगर कोई दिखाता है तो वो बहुत बड़ी गलती कर रहा है, क्योंकि इतना नहीं है। तो फिर वो बता जो रहा है वो आड़त वाला है या फिर किसानों को बरगलाने वाला है। लेकिन इस तरह से जो ब्लाइट फैली हुई उत्तर प्रदेश में, उससे किसान परेशान, केमिस्ट भी परेशान, कृषि विशेषज्ञ भी हैरान कि आखिर जो है एक साथ इतने बड़े क्षेत्रफल को कैसे कवर कर ले।
हवा और पानी के संपर्क में आने से ब्लाइट जो है बहुत तेज़ी से फैलती है और किसान काफ़ी परेशान हैं, किसान तबाह हो चुका है उत्तर प्रदेश का। और यही था वीडियो में आप लोगों को दिखाने का, क्योंकि उत्तर प्रदेश में कोई भी जिला, कोई भी एरिया जो आलू का गढ़ कहा जाता है, जिन्हें आलू का गढ़ जिलों को कहा जाता है, हाइब्रिड आलू हो चाहे वो पक्के में सैंतीस सत्तानवे आलू हो, आगरा अलीगढ़ के हों, वो सब जो है इस समय पर भयंकर ब्लाइट की चपेट में है। चाह कर भी कुछ नहीं हो पा रहा है। तमाम ज्ञानी ज्ञान देंगे, लेकिन ज्ञान अपनी जेब में रखिएगा, किसान बर्बाद। वीडियो में मेरे साथ में इतना ही। वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो वीडियो सभी दोस्तों के साथ व्हाट्सएप फेसबुक ग्रुपों में शेयर करना नहीं भूलिएगा। धन्यवाद, आपका दिन शुभ हो। और हम जो है आप लोगों के लिए लगातार वीडियो लाते रहेंगे, जिससे आपको जागरूकता मिले, आपको देश भर में क्या आलू की गतिविधियां चल रही हैं उसकी जानकारी समय पर मिलती रहे।